नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, राई के दानों का प्रयोग भारतीय रसोई में मसाले के रूप में किया जाता है। सरसों के ये छोटे गोल दाने सेहत और सौंदर्य दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। आयुर्वेद में राई के ढेर सारे फ़ायदे बताए गए हैं। दिखने में ये छोटे राई के दाने बड़ी बड़ी बीमारियों से आपकी रक्षा करने में मदद करते हैं। शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा घटानी हो या त्वचा रोगों से निजात पाना हो, राई आपके बड़े काम आ सकती है। आइए आपको बताते हैं कितने फ़ायदेमंद हैं राई के दाने और क्या है इसके स्वास्थ्य लाभ। राई का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है। खाना बनाने में राई का प्रयोग तड़का लगाने में किया जा सकता है। इसके अलावा राई और मेथी की खिचड़ी भी बहुत स्वादिष्ट होती है। राई के दानों को अचार, चटनी, सब्जी आदि में प्रयोग किया जाता है। ये दाने इसलिए फ़ायदेमंद होते हैं क्योंकि इनमें calcium, magnesium, omega three fatty acid, magnesium, selenium, phosphorus, manganese, copper, iron और विटामिन बी वन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें फाइबर की भी अच्छी मात्रा होती है। राई के प्रयोग से आपका बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल धीरे धीरे कम हो जाता है और कंट्रोल में रहता है। राई में नियासिन यानी कि विटामिन बी थ्री होता है, जो कोलेस्ट्रॉल के नियंत्रण में एक ज़रूरी विटामिन है। कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए अपने रोज़ के खाने में राई के दानों का प्रयोग करें। इसके अलावा आप रोज़ रात में दो चम्मच राई भिगो दें। सुबह राई, जब राई पूरी तरह फूल जाए तो राई को छान लें। इस राई के पानी को सुबह खाली पेट पिएं और राई के दानों को सूखा आप ऐसे खाएं या फिर फल, सलाद, चटनी आदि मिलाकर खाएं। इससे आपका कोलेस्ट्रॉल तेज़ी से कम होगा और दिल की बीमारियों का खतरा भी कम हो जाएगा। एंटीसेप्टिक और रोधी गुणों के साथ राई का प्रमुख गुण होता है पाचक। पेट पेट के कीड़े इसका पानी पीने से मर जाते हैं। चुटकी भर राई के चूर्ण को पानी के साथ घोलकर बच्चों को देने से वे रात में बिस्तर पर पेशाब करना बंद कर देते हैं। यदि किसी व्यक्ति को लगातार दस्त हो रहे हों तो हथेली में थोड़ी सी राई लेकर हल्के गुनगुने पानी में डाल दिया जाए और रोगी को पिला दिया जाए तो उससे काफ़ी आराम मिलता है। राई में फिटोन्यूट्रिएंट्स पाई जाती हैं जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइन कैंसर को रोकने में मदद करते हैं। साथ ही यह नए कैंसर को पनपने से भी रोकता है। इसमें मौजूद मिरोसिनेज शरीर में कैंसर कोशिकाओं की वृद्धि को रोकने में मदद करता है। यह शरीर में शरीर को हेल्दी रखने और बीमारियों से लड़ने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। राई में मौजूद पोषक तत्व रोगों में, त्वचा रोगों में बहुत फ़ायदेमंद है। किसी प्रकार का त्वचा रोग होने पर राई के दानों को पीसकर सरसों के तेल में मिलाकर लगाने से आपको लाभ मिलेगा। इसके अलावा राई नेचुरल स्क्रब का काम भी करती है। इसे गुलाब जल के साथ लगाने से चेहरे की डेड स्किन हटती है। राई के सेवन से बुढ़ापा बहुत देर से आता है। त्वचा को हाइड्रेट करने के लिए, एजिंग को धीमा करने के लिए, इन्फेक्शन को दूर करने के लिए और नेचुरल स्क्रब के रूप में राई का इस्तेमाल किया जाता है।
तो दोस्तों, ये थे इन छोटे छोटे दानों यानी कि राई के फ़ायदे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ भी इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके जिनको इसकी ज़रूरत है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।